Hello everyone, welcome back on my channel. साथियों, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, इस वीडियो में IUI क्या होता है, IUI से यानी infertility यानी बांझपन का इलाज कैसे किया जाता है, IUI का पूरा प्रोसीजर क्या होता है और IUI ये किन किन महिलाओं महिलाओं के लिए उपयोगी होता है। यानी कह सकते हैं IUI से जो infertility का ट्रीटमेंट किया जाता है उसका पूरा हम लोग यहाँ ब्रीफ से एक उसका कॉन्सेप्ट यहाँ से क्लियर कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और ये आज का जो सेशन होने वाला बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है।
अब हम देखते हैं IUI, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है Intrauterine Insemination होती है। यानी कह सकते हैं इस तकनीक की सहायता से जो पुरुष का सीमेन होता है, इसे वीर्य के नाम से जानते हैं, इसको महिलाओं के गर्भाशय में पहुंचाना मेन इसका मोटिव होता है इस तकनीक का। IUI एक fertility treatment है और ये नेचुरली pregnancy कंसीव करने में काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि इसमें सीधे जो sperm होते हैं मेल के, वो सीधे सीधे हमारी वेजाइनल यानी जो फीमेल के यूट्रस में ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं। और ये पूरा प्रोसीजर हमारे एक डॉक्टर की निगरानी में होता है। ये तब किया जाता है जब हमारे प्रेगनेंसी यानी जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है, तो मेंस्ट्रुएशन साइकिल के बाद एक स्टेज आती है जिसमें एवोल्यूशन होता है यानी अंड उत्सर्जन होते हैं, तो उसी समय इसका बेनिफिट होता है, ताकि जब अंड उत्सर्जन हो जाते हैं तो sperm को यूट्रस में पहुंचाना होता है। क्योंकि बांझपन का जो इसमें मेन रीज़न होता है, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं ब्लॉकेज होते हैं, sperm वहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं, जिसकी वजह से हमको क्या है infertility हो रही है। IUI तकनीक जो उन महिलाओं के लिए काफ़ी कारगर है जिनके बच्चेदानी का मुंह बंद हो गया है, यानी ऐसी महिलाएं जिनके cervix क्लोज हो चुकी है और इसकी वजह से sperm वहां तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। जब sperm वहां पे नहीं पहुंच पा रहे हैं तो जिसकी वजह से एग का fertilization नहीं हो रहा है, यानी गर्भ धारण करने में समस्या आ रही है, तो उन महिलाओं के लिए काफ़ी ये कारगर है। इस तकनीक की सहायता से सीधे सीधे जो पुरुष के sperm होते हैं और उसी गर्भाशय यानी यूट्राइन में ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं। तो खासकर उन महिलाओं के लिए उपयोगी है जिनके गर्भाशय का मुंह बंद हो चुका है, यानी cervix, इसको birth canal के नाम से जानते हैं, ये क्लोज हो चुकी है, इंटरकोर्स के दौरान ये ओपन नहीं हो पाती है। अब हम इस तकनीक का बेनिफिट्स देखते हैं, यानी benefits of intra uterine insemination जो तकनीक है IUI के नाम से इसको जानते हैं, इसका क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर वन है बेनिफिट्स इसका, ये डायरेक्ट sperm हमारे यूट्रस में पहुंच जाते हैं। जब sperm वहां से डायरेक्ट पहुंच जाएंगे तो sperm की जो क्वांटिटी होती है वो अधिक वहां पहुंचती है। जब sperm की क्वांटिटी अधिक वहां पहुंचेगी तो fertilization के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो नेचुरल fertilization के लिए ये टेक्निक हमारी बहुत ही अच्छी है। बेनिफिट नंबर सेकंड है यह IVF यानी In Vitro Fertilization जो काफ़ी ट्रेंडिंग टेक्निक है, तो उससे काफ़ी सरल है और सुगम है। इसके बाद में नेक्स्ट इसका बेनिफिट है ये क्विक रेस्पॉन्स इसमें देखने को मिलता है।
और Painless तकनीक है और इसमें नो रिक्वायरमेंट फॉर anesthesia, यानी इसमें किसी प्रकार की सुन्नपन कोई जगह करने के लिए कोई नीड्स की आवश्यकता नहीं होती है। अब हम इस तकनीक का प्रोसीजर क्या होता है, उसका मेथड क्या होता है, उसको एक बार थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। IUI, तो IUI सबसे पहले इसमें एक speculum लेते हैं। Speculum की सहायता से vagina को ओपन करते हैं और फिर vagina के बाद जो हमारी birth canal यानी cervix है उसको ओपन कर लेते हैं। सेकेंड जो स्टेप होता है IUI का, वो हमारा क्या हो, एक catheter लेते हैं। Catheter के ऊपर ऐसी होती है, उसके पीछे एक हमारे sperm containing vial attach होती है catheter के पीछे। अब इस catheter को हम इंसर्ट कराते हैं, सबसे पहले vagina में इंसर्ट कराएंगे, फिर हमारे क्या है birth canal यानी cervix में इंसर्ट कराते हैं और फाइनली हमारा क्या है यूट्रस तक ये पहुंच जाते हैं। उसके बाद पीछे सिरिंजिंग की हेल्प से इसमें जो sperm लगे होते हैं, कंटेनर होता है पीछे, उसको पुश करते हैं और वहाँ पे क्या है इंसर्शन कर देते हैं sperm का, यानी इन जो इन जो सीमेन होता है, सीमेन का पूरा पूरा वहाँ से ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और सीमेन में ही हमारे क्या है बहुत सारे sperm होते हैं और उसके फाइनली बाद में हम जो catheter होता है उसको निकाल लेते हैं और हमारा speculum होता है उसको भी यहाँ से क्या रिमूव कर लेती हैं। और फाइनली ये होता तब है जब सुपर एवोल्यूशन होता है या फिर एवोल्यूशन होता है, ये डॉक्टर की निगरानी में ही होता है, क्योंकि जब हमारे गर्भाशय में जब अंडे मौजूद होंगे, इसको ओवल्यूशन के टाइम कह सकते हैं, और उसी समय इसी का तकनीक का उपयोग करके sperm वहाँ तक पहुँचा दिए जाते हैं। और sperm जब यूट्रस में पहुँच जाते हैं तो sperm उनकी जब क्वांटिटी बहुत अच्छी होती है तो इसकी वजह से उनका मूवमेंट बहुत फास्ट होता है और मूवमेंट फास्ट होगा तो फैलोपियन ट्यूब में जहाँ पे आपको एग देखने को मिलेगा और वहीं पे ये sperm का वहाँ पहुँच जाते हैं और वहाँ एग को फर्टिलाइज करने में काफ़ी जल्दी हो जाता है और सुगम इस तकनीक से एग का fertilization यानी एम्ब्रियो और pregnancy कंसीव करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल तकनीक है, लेटेस्ट तकनीक है, लेकिन कारगर उन महिलाओं के लिए जिनके बच्चादानी का मुंह बंद है और एवोल्यूशन हो रहा है, एग बनना है, लेकिन वहाँ तक sperm नहीं पहुँच पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में ये तकनीक काफ़ी कारगर है। तो सेशन में बस इतना ही। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओवरऑल वॉच करने के लिए thank you. नमस्कार, जय हिंद।